Hello class 9, good morning. कैसे हो भाई? आई थिंक सब कुछ बढ़िया होगा। क्लास 9 के लिए polynomials पढ़ने वाले हैं हम लोग, और पॉलिनोमियल पूरा का पूरा चैप्टर में जितना भी कंसेप्ट है, टोटल कंसेप्ट आपको एक ही वीडियो मिलने वाला है, ताकि पॉलिनोमियल के लिए आपको अलग से 2-3 वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। सब कुछ जितना भी बेसिक से स्टैंडर्ड कंसेप्ट है सबको मैंने एक ही वीडियो में, वो कंसेप्ट जो ncert में भी है, जो RS AGGARWAL में भी है, वो कंसेप्ट जो आपने कभी पढ़ा नहीं, वो जो आपको पढ़ना चाहिए, उन सबको एक ही वीडियो मैंने एक कंपाइल कर दिया है। तो यहाँ पे अगर polynomial सीखना है तो वीडियो पूरा एंड तक देखना और डाउट पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा आपका। तो क्या सब पढ़ने वाले हैं हम लोग आज, आज की वीडियो में, वो भी देख लेते हैं, समझ लेते हैं पहले कि क्या सब पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि पॉलिनोमियल क्या चीज़ होता है। पॉलिनोमियल से पहले मैं आपको बताऊंगा कि अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन और पॉलिनोमियल में क्या डिफरेंस है, क्योंकि ये डिफरेंस कोई नहीं जानता है, तो आप जान लेना, ठीक है। फिर पॉलिनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल में कौन कौन से टर्म्स है, ये जान लेंगे, ठीक है। इसके बाद बात आती है भाई टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल कितने तरह के होते हैं, पॉलिनोमियल को दो तरीके से कैटेगराइज करते हैं, दोनों ही तरीके से जितने भी टाइप्स होते हैं मैंने सबको लिखा हुआ है, एग्जाम्पल भी देना दिया हुआ है सबका, और मैं समझा भी दूंगा विद कंसेप्ट, ठीक है। इसके बाद आती है आप पॉलिनोमियल में वो सारे कंसेप्ट जो क्लास 10 में यूज होते हैं। क्लास 9 में तो पढ़ना ही है, इनका यूज डायरेक्टली क्लास 10 में भी मिलेगा आपको, ठीक है। Value of polynomial, zeros of polynomial, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे remainder theorem, इसके बाद बात करेंगे factor theorem. ये सारे क्लास 10 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड लास्ट में डिवीजन एल्गोरिदम, यहाँ तक क्लास 9 में पढ़ना है, क्लास 10 में यहाँ के आगे पढ़ना है। तो जो कुछ भी क्लास 9 में पढ़ना है वो अच्छे से क्लियर कर लेंगे तो क्लास 10 का पॉलिनोमियल ना हमारे लिए ऑलरेडी बहुत आसान बन जाएगा। तो बिना देर किए शुरू करते हैं, ठीक। देखो, आप पढ़ते हो पॉलिनोमियल तो बात करते हो कि सर पॉलिनोमियल क्या होता है, लेकिन आप ये नहीं जानना चाहते हो कि पॉलिनोमियल आया कहाँ से। पहले इस पे बात कर लेते हैं कि पॉलिनोमियल आया कहाँ से। क्लास 7 8 तक हम लोग हम लोग जो पढ़े थे वो क्या चीज़ था, वो चीज़ था अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है। वो क्या चीज़ था, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। आपने ऐसा देखा होगा कई जगह पे, जब भी हम algebra की बात करते हैं, ठीक है, पॉलिनोमियल algebra का पार्ट है, तो जब भी हम अल्जेब्रिक algebra का बात करते हैं ना, तो algebra में एक बात ध्यान रखना कि algebra में हमेशा हम लोग वेरिएबल की ही बात करेंगे ज्यादातर। मेन फोकस, देखो नंबर होना चाहिए, लेकिन मेन फोकस किस पे होगा, वेरिएबल पे, क्योंकि algebra मोस्टली जो है ना वो वेरिएबल के आगे पीछे ही घूमता रहता है। तो जो मैंने एग्जाम्पल लिखा, देखो seven x plus five, two x का plus five x three, five by x, ठीक है, minus three x y, nine root x plus x y square, x square plus five x y, ये सारे अल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस हैं। अब मैंने जब इनका प्रॉपर्टी देखना चाहा तो मुझे एक तरह का खास प्रॉपर्टी नजर आया। मुझे इन दोनों में एक प्रॉपर्टी क्या नजर आया कि देखो इनका पावर, यहाँ पे पावर x का 1 है, यहाँ पे 2 है, फिर यहाँ पावर 1 है, मतलब इनका जो पावर <coughs> इनका जो पावर है ना, या तो 1 है नहीं तो 2 है, मतलब कोई पॉजिटिव नंबर ही है और कुछ नहीं है। इनका पावर क्या है, पॉजिटिव नंबर है, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि इनका पावर जो है वो पॉजिटिव है। दूसरा आपने क्या देखा कि यहाँ वेरिएबल सिर्फ एक ही है, यहाँ भी x है, यहाँ भी x है, तो यहाँ भी x ही है, कोई और नहीं है, तो यहाँ पे वेरिएबल 1 ही है। आपने ये प्रॉपर्टी इन दोनों में देखा, ठीक है। अब बाकी ये जो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस थे इनका प्रॉपर्टी थोड़ा सा अलग था इनसे, ठीक है। क्या अलग है बात समझना। यहाँ पे फाइव बाई एक्स है, five by x minus three x y. Five by x का मतलब होता है कि फाइव अब एक्स को ऊपर ले जाओगे तो एक्स का पावर माइनस वन हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स वाई, ठीक है। यहाँ पे नाइन रूट एक्स है, तो देखो nine root x, root x का मतलब होता है एक्स का power one by two plus x y square. यहाँ पे प्रॉपर्टी कुछ और नजर आया, ठीक है। और यहाँ पे तो देखो इनमें हमने क्या प्रॉपर्टी देखा, इसमें प्रॉपर्टी देखा कि भाई यहाँ पे एक्स का पावर निगेटिव भी आ रहा है, यहाँ पे एक्स का पावर फ्रैक्शन में भी आ रहा है, यहाँ पे एक्स और वाई दोनों आ रहा है, बात समझ रहे हो, यहाँ भी एक्स और वाई दोनों आ रहा है। तो ये जो तीन मेरे को दिखाई पड़ा ना, ये इन दोनों से अलग दिखाई पड़ा। एक्चुअली ये पूरा का पूरा अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन ही है, लेकिन इसमें खास दो ऐसा निकला दिखाई पड़ा जिसका, जिसका पावर पॉजिटिव था और ये वन वेरिएबल में था। तो ऐसे जो दो दिखाई पड़े ना, इनको मैंने अलग रखा कैटेगरी में, जिसको हमने कहा polynomials, ठीक है। क्या कहा, पॉलिनोमियल। तो पॉलिनोमियल में क्या खास बात होती है कि जो x होता है उसका पावर, जो वेरिएबल होता है उसका पावर पॉजिटिव हो, निगेटिव नहीं हो, फ्रैक्शन नहीं हो, बात क्लियर। और वो एक ही वेरिएबल, जैसे यहाँ पे देखते हो एग्जाम्पल देख सकते हो, ठीक है, सेवन एक्स प्लस फाइव, भाई यहाँ पे एक्स है, पावर पॉजिटिव है, two x square plus five x minus three, यहाँ पे पावर टू पावर वन दोनों एक्स ही है, यहाँ पे वाई तो यहाँ भी वाई है, पावर भी पॉजिटिव है। तो ये बात आ गई थी पॉलिनोमियल। तो तुम डिफरेंस समझ चुके हो कि अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में डिग्री कुछ भी हो सकता है, ठीक है, पावर कुछ भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, आ, कुछ भी हो सकता है, लेकिन पॉलिनोमियल में जो पावर होगा वो इंटीग्रल पावर होगा, पॉजिटिव इंटीजर होगा वो भी, ठीक है, और वन ही वेरिएबल में होगा। तो अब हम पॉलिनोमियल को डिफाइन कैसे करेंगे एक नए अंदाज में, क्योंकि मुझे पता चल गया कि पॉलिनोमियल कहाँ से आ रहा है। पॉलिनोमियल आ रहा है अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से, खास तरह का अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है पॉलिनोमियल, जिसका प्रॉपर्टी क्या होता है, a polynomial is an, and नहीं an, a polynomial is an algebraic expression in one variable, variable one होना चाहिए, with non negative integral powers. Very good, one variable होना चाहिए, ठीक है, वन वेरिएबल में ही है, नॉन निगेटिव जो निगेटिव नहीं हो, इंटीग्रल मतलब क्या, जो फ्रैक्शन में नहीं हो, इंटीग्रल मतलब जो फ्रैक्शन में नहीं हो, तो नॉन निगेटिव इंटीग्रल मतलब क्या, zero one two three four five ऐसा पावर हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, पॉलिनोमियल बोलते हैं। ये बहुत बड़ा डाउट था जो क्लियर हो चुका है। एक और बहुत बड़ी बात है जो लोग को ऐसे आपसे पूछ सकते हैं, तो तुम बता देना कि सारे जो polynomials हैं वो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से ही हैं, क्योंकि पॉलिनोमियल अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से ही निकल के बाहर आया है, लेकिन सारे अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल नहीं होते। जैसे कि ये देखो ग्रीन वाला, ब्लू वाला, ये, ये पार्ट, ये तीन जो है ये अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन तो है लेकिन ये पॉलिनोमियल नहीं है। ये दोनों अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन भी है, ये पॉलिनोमियल भी है। तो सारे के सारे पॉलिनोमियल अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होते हैं, लेकिन सारे एक्सप्रेशंस पॉलिनोमियल नहीं होते हैं। ये बात समझ में आ गई, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है।
अब polynomial में वो कुछ टर्म्स हैं जिसका हम लोग यूज़ करते हैं, जान लेते हैं, आपको पता ही होगा, फिर भी थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। वेरिएबल्स तुमको पता है वेरिएबल्स क्या होता है। वेरिएबल मतलब जिसका वैल्यू फिक्स नहीं हो, ठीक है। तो ऐसा क्या है जिसका वैल्यू फिक्स नहीं है? जैसे दो का मतलब ये, तीन का मतलब ये, एक्स का मतलब कितना पता ही नहीं है। एक्स का मतलब, एक्स का वैल्यू हम कुछ भी ले सकते हैं, एक्स का वैल्यू कुछ भी लिया जा सकता है, तो वैल्यू फिक्स नहीं है उसका, जब कुछ भी है तो फिक्स नहीं है। तो which do not have fixed value को वेरिएबल कहते हैं। आप क्लास नाइन में जाओगे तो ए बी सी डी को हम लोग वेरिएबल नहीं मानेंगे, ठीक है। हमारा वेरिएबल नॉर्मली जो होगा वो एक्स में होगा या वाई में होगा या जेड में होगा, यही इन्हीं को हम वेरिएबल मानेंगे। कहीं पे कहीं पे एम, कहीं पे टी, कहीं पे एल मिल सकता है, लेकिन नॉर्मली जो वेरिएबल होगा वो एक्स वाई जेड में ही होगा। बात क्लियर? कॉन्स्टेंट्स, कांस्टेंट का मतलब क्या होता है? जिसका वैल्यू फिक्स है, जो नहीं बदल रहा है। अब क्या नहीं बदलता है? मैंने कहा पाँच, तो पाँच का मतलब यही होगा, पाँच का मतलब कभी ये नहीं होगा, ठीक है। तो जितने भी रियल नंबर्स है ना, वो नंबर चाहे निगेटिव हो, पॉजिटिव हो, फ्रैक्शन हो, डेसिमल हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक। जो भी पॉजिटिव सॉरी जो भी रियल नंबर्स हैं, रियल नंबर्स मतलब सारे के सारे नंबर जो आपके हैं ना वो कांस्टेंट हैं। बात क्लियर है? डिग्री, आप देखो डिग्री मतलब पावर की बात तो हमने समझ हमने समझ चुके हैं कि पावर क्या होता है। जो वेरिएबल का पावर, जो वेरिएबल का आ, मतलब एक्सपोनेंट होता है उसी को पावर बोलते हैं। डिग्री क्या चीज़ होता है? जो हाईएस्ट पावर हुआ उसको डिग्री बोलते हैं। जैसे घर में जो सबसे बड़ा सदस्य होता है उसको गार्जियन बोलते हैं। बात समझ रहे हो? और उस घर में जब भी आपके गार्जियन की नाम पूछा जाता है तो आप अपने दादाजी का नाम लिखाते हो, क्योंकि वो घर में सबसे बड़े हैं। वही बात होता है polynomial में कि हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, सारे वेरिएबल का पावर होता ही है, लेकिन वो वेरिएबल, ठीक है, जिसमें हाईएस्ट पावर है वो पावर ही डिग्री कहलाएगा। जैसे यहाँ पे देखो, ये एक polynomial है, यहाँ वेरिएबल x है तो x का पावर टू भी है, x का पावर वन भी है, लेकिन ज़्यादा किसका है पावर टू है, तो टू डिग्री होगा इसका। यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे वेरिएबल क्या है, x है, highest power of variable not number, number की पावर से मतलब ही नहीं है। तो नंबर आपका फाइव है, फाइव का पावर ट्वेंटी टू है, कोई मतलब नहीं। फाइव का पावर ट्वेंटी टू हो चाहे ट्वेंटी टू हंड्रेड हो, कोई मतलब नहीं, क्योंकि फाइव तो नंबर है। मेरे को चाहिए वेरिएबल का पावर, वेरिएबल एक्स है तो एक्स का पावर वन है, यही इसका डिग्री होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पूरा वाई में ही हमारा एक्सप्रेशन है, ठीक है। वाई का पावर थ्री, वाई का पावर टू, वाई का पावर वन, सबसे ज्यादा पावर कितना है थ्री, तो ये थ्री जो है ना ये डिग्री होगा इस polynomial का। बात समझ में आ गई? तो वेरिएबल को देखना है, उसमें जो सबसे ज्यादा डिग्री है, जो पावर सबसे बड़ा है, वही उसका डिग्री कहलाएगा। दैट्स ऑल. कॉफिशिएंट का मतलब क्या है भाई? कॉफिशिएंट का मतलब होता है the number which is multiplied to a variable, वो नंबर जो वेरिएबल से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। कॉफिशिएंट हमेशा नंबर होता है, वो नंबर जो वेरिएबल से मल्टीप्लाई हो रहा है। देखो जैसे कि x को मल्टीप्लाई किया सेवन से, तो seven is the coefficient of seven x, seven is the coefficient of x।
एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई किया 52 से, तो 52 is the coefficient of x square. Minus five को मल्टीप्लाई किया एक्स से, तो minus five is the coefficient of x, thirty nine is the coefficient of x y and y square. भाई यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं, सीधा माइनस वाई स्क्वायर है, तो दिक्कत क्या है? तुम वन से तो किसी को मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो माइनस हटा के वन लगा दिया, कर दिया। अब मैंने कहा कि वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, माइनस वन, क्योंकि माइनस तो पहले से ही था, वन लगा दिया। तो जिसका कोई कॉफिशिएंट नहीं है उसका कॉफिशिएंट तुम वन लगा सकते हो। यहाँ तक बात क्लियर है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि पॉलिनोमियल को कैटेगराइज कैसे करते हैं। अब देखो, जब पॉलिनोमियल को <clears throat> कैटेगराइज करने की बात आई, ठीक है, तो आपने पढ़ा था क्लास एट तक जो आपने पढ़ा था कि पॉलिनोमियल को डिग्री के हिसाब से हम लोग कैटेगराइज करते थे। अभी क्लास नाइन और टेन में पढ़ना है, सॉरी क्लास एट तक हमने उसको टर्म के हिसाब से कैटेगराइज किया था, क्लास एट तक टर्म के हिसाब से, नाइन टेन में डिग्री के हिसाब से कैटेगराइज करना है। तो टर्म भाई कितना, एक टर्म, दो टर्म, तीन टर्म, चार टर्म, ऐसे ही होता है। तो देखो सबसे पहला जो कैटेगराइजेशन हम पढ़ेंगे वो अकॉर्डिंग टू टर्म्स पढ़ेंगे, ठीक है, types of polynomial according to terms, terms के हिसाब से। जिसका एक टर्म होगा उसको बोलेंगे मोनोमियल, ठीक है, इसमें एक ही टर्म होगा, वन टर्म। अब एक टर्म देखो, डिग्री की तो हमने बात नहीं करनी है, सिर्फ मैं टर्म की बात कर रहा हूँ कि एक होना चाहिए टर्म, डिग्री से मतलब नहीं है, डिग्री दस हो, बीस हो, पचास हो से मतलब नहीं है, टर्म एक होना चाहिए। जैसे कि सिर्फ एक्स एक ही टर्म है, सेवन एक्स एक ही टर्म है, माइनस टू वाई स्क्वायर एक ही टर्म है, एक्स क्यूब एक ही टर्म है, यहाँ पे कुछ नहीं है। अब तुम कहोगे सर सेवन एक्स तो यहाँ पे सेवन और एक्स दो चीज़ है। भाई देखो, जब भी किसी दो चीज़ के बीच में मल्टीप्लिकेशन होना तो वो एक ही चीज़ कहलाता है, या जब भी किसी दो चीज़ के बीच में डिवीजन हो तो भी वो एक ही कहलाता है। जब इनके बीच में एडिशन तो ये अलग होगा, जब सब्ट्रैक्शन करेंगे तभी अलग होगा, ठीक है। तो तुम कहोगे सर यहाँ पे निगेटिव लगा हुआ है, भाई ठीक है निगेटिव है, लेकिन पीछे तो कुछ नहीं है। जैसे यहाँ पे माइनस के पीछे सेवन था तो काउंट हुआ, लेकिन यहाँ माइनस के पीछे तो कुछ नहीं है, तो सिंपली आपका ये एक ही टर्म है, <clears throat> ठीक है। ये बात समझ चुके हो, that is monomial. Binomial two terms, दो टर्म होना चाहिए, डिग्री कुछ भी हो, जैसे एक दो, दो टर्म है, बीच में प्लस दो टर्म होगा, एक दो, बीच में माइनस है दो टर्म, एक दो, बीच में माइनस है दो टर्म, बात क्लियर। तीन टर्म ट्राइनोमियल, थ्री टर्म्स होना चाहिए, ठीक है। तो दिस, दिस एंड दिस, देखो बीच में प्लस या माइनस आ रहा है तो ये टर्म्स अलग है, अगर मल्टीप्लाई होता तो टर्म अलग नहीं होता, प्लस माइनस है तो टर्म अलग है। फिर यहाँ पे this, this and this, minus और प्लस दोनों आ रहे हैं बीच में, मतलब ये टर्म अलग है। तीन टर्म है यहाँ पे। क्वाड्रिनोमियल चार टर्म, फोर टर्म्स क्वाड्रिनोमियल, ठीक है, जिसमें चार टर्म होता है सो क्वाड्रिनोमियल होते हैं। एक दो तीन चार, सबके बीच में प्लस या माइनस है तो ये चार टर्म्स हैं, ये क्वाड्रिनोमियल्स हैं। मेरे को डिग्री की बात नहीं करनी थी, ठीक है। आगे पांच टर्म वाले भी पॉलिनोमियल होते हैं, उसको बोलते हैं a polynomial of five terms, a polynomial of six terms, लेकिन चार तक का हमने नाम देके रखा हुआ है। बात क्लियर। अब हम बात करेंगे अकॉर्डिंग टू डिग्री जो मेरे को पढ़ना है, ठीक है। तो पॉलिनोमियल के डिफिनीशन मैंने आपको क्या बताया था कि डिग्री क्या चीज़ होता है, ठीक है। मैंने बताया था आपको डिग्री के बारे में कि polynomial का डिग्री क्या होता है? पॉलिनोमियल का डिग्री मैंने बताया था कि non negative integral power, non negative मतलब निगेटिव नहीं हो, ठीक है, और इंटीग्रल पावर हो मतलब पॉजिटिव इंटीजर हो। इसलिए मैंने डिग्री में क्या सब लिया है, 0 1 2 3 4 5 ऐसे आगे तुम ले सकते हो। ये सारे पॉलिनोमियल के डिग्री हो सकते हैं, जीरो से पहले निगेटिव आ जाएगा वो नहीं ले सकते हैं। तो इन सबको हम क्या कहेंगे, इन सबको, ये सारे पॉलिनोमियल का डिग्री हो सकते हैं। अब ऐसा पॉलिनोमियल जिसका डिग्री जीरो हो उसको क्या बोलेंगे, 1 डिग्री वाले को, 2 डिग्री वाले को, 3 वाले को, 4 वाले को क्या बोलते हैं, देखो समझो आप। तो अभी हमने डिग्री के हिसाब से पॉलिनोमियल को कैटेगराइज किया है। सबसे पहले बात करेंगे जीरो डिग्री वाले पॉलिनोमियल को, जिसको हम लोग कहते हैं कांस्टेंट पॉलिनोमियल। कांस्टेंट पॉलिनोमियल का डिग्री कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो कांस्टेंट भाई जो कांस्टेंट पढ़ा था वही कांस्टेंट, बिल्कुल वही कांस्टेंट। तुमने कहा, अभी तुमने क्या पढ़ा था कि कांस्टेंट नंबर होते हैं, बिल्कुल सही बात है, नंबर ही है, लेकिन जब हम पॉलिनोमियल के नज़र से देखेंगे तो नंबर्स भी पॉलिनोमियल हैं। नंबर को हम लोग कांस्टेंट पॉलिनोमियल बोलते हैं। क्या कहते हैं, constant polynomial. Numbers constant polynomial ही होते हैं। जैसे माइनस वन क्या भाई, नंबर है, लेकिन हमारे लिए कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। जीरो, जीरो की बात नहीं करना यहाँ पे, जीरो एक अलग तरह का पॉलिनोमियल होता है। 1 2 पाई रूट फाइव माइनस फाइव, ठीक है, फाइव पॉइंट सिक्स, एनीथिंग, कोई भी, all real number except zero, all real number except zero, zero को छोड़ के बाकी सारे जो रियल नंबर होते हैं वो होते हैं कांस्टेंट पॉलिनोमियल। ये बात क्लियर है। अब इसका डिग्री जीरो होता है। तुमने कहा कि सर डिग्री तो आपने बताया था कि डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, और यहाँ वेरिएबल है ही नहीं, तो उल्लू बना रहे इसका मतलब आप नहीं मेरे भाई, उल्लू नहीं बना रहे। देखो हम्म जैसे कि मैंने कहा कि वन है तो वन में तो एक्स है नहीं, बिल्कुल नहीं है, तो वन को तुम क्या लिख सकते हो, वन इंटू वन लिख सकते हो, क्योंकि वन को वन से मल्टीप्लाई करने में फर्क नहीं पड़ता है। और तुमने एक्सपोनेंट में पढ़ा था कि एक्स का पावर जीरो करते हैं तो ये वन आता है, याद करो, पढ़ा हुआ ना, क्लास सेवन में एट में पढ़ना था, नाइन में भी पढ़ना था, फर्स्ट चैप्टर में रियल नंबर्स में, सॉरी नंबर सिस्टम में। तो वन तो सही है, और इस वन को मैंने क्या लिखा, एक्स का पावर जीरो। देखो वेरिएबल आ गया ना, उसका पावर कितना है, जीरो है, तो डिग्री कितना हुआ, जीरो हुआ। ऐसे ही कोई किसने टू लिखा, तो मैंने कहा ठीक है टू लिखा तो ठीक है, तुम टू को टू इंटू वन भी कर सकते हो, बिल्कुल सही है। अब टू और वन को हम क्या कर सकते हैं, एक्स का पावर जीरो। बात क्लियर था। यहाँ भी क्या आ गया, जीरो आ गया, मतलब तुम्हारा वेरिएबल यहाँ भी है, दिखाई नहीं पड़ रहा है। वेरिएबल क्यों नहीं दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि वहां पे x का पावर जीरो था, x का पावर जीरो खत्म होकर वन हो जाता है, वन से मल्टीप्लाई करने पे ये टू का टू ही रहने वाला है। सो वेरिएबल था वहां पे और उसका डिग्री कितना था, जीरो था। सो कांस्टेंट पॉलिनोमियल का डिग्री कितना होता है, जीरो होता है। अब तुमने कह ये बात तुम पूछोगे मैंने से कि सर आपने यहाँ से जीरो क्यों हटा दिया, जीरो भी तो रियल नंबर ही है, फिर आपने क्यों कहा कि एक्सेप्ट जीरो, जीरो को छोड़ के बाकी कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, जीरो नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि जीरो एक स्पेशल टाइप ऑफ पॉलिनोमियल है जिसको हम जीरो पॉलिनोमियल कहते हैं। कांस्टेंट पॉलिनोमियल तो सारे नंबर आ जाते हैं, लेकिन जीरो पॉलिनोमियल में सिर्फ और सिर्फ एक लौता जीरो ही है, खानदान का एक लौता वारिस, ठीक है।
जीरो, ये जीरो ही जीरो पॉलिनोमियल है और जीरो का डिग्री नहीं होता है, ठीक है, जीरो का डिग्री नहीं होता है, इसका जीरो का डिग्री डिफाइन नहीं होता है। तुम कहोगे क्यों नहीं होता है, पूछो। तो ये देखो जीरो को तुम x का पावर वन भी लिख सकते हो, ये भी जीरो होगा। जीरो को x का पावर टू भी लिख सकते हो, ये भी जीरो होगा। तो तुम पावर वन कहो या टू, तुम क्या कहोगे, तुमको खुद को पता ही नहीं है कि तुम क्या कहोगे इसको। पावर वन भी कह सकते हो, टू भी कह सकते हो, मतलब डिफाइन नहीं कर सकते हम लोग। सो जीरो का डिग्री होता है वो अनडिफाइंड होता है, डिग्री अनडिफाइंड। बात क्लियर हो गया। तीसरा लीनियर पॉलिनोमियल, जिसका डिग्री वन होता है उसको बोलते हैं लीनियर पॉलिनोमियल। तुमने क्लास एट में पढ़ा होगा लीनियर इक्वेशन, इक्वेशन में डिग्री वन हुआ करता था, तो लीनियर का मतलब ही होता है डिग्री वन, ठीक है। अब सारे पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। जैसे तुम स्कूल जाते हो तो स्कूल में एक स्टैंडर्ड ड्रेस कोड होगा। ऐसा तो नहीं है कि स्कूल में तुम कुछ भी पहन के चले जाते हो, तुम साड़ी पहन के जाते हो, तुम लहंगा लहंगा पहन के जाते हो, तुम क्या वो क्या बोलते हैं वो सब चोली क्या होता है पता नहीं, तुम वो पहन के, तुम शेरवानी पहन के तो नहीं जाते हो, हैं? स्कूल का ड्रेस कोड है, तुमको वही पहन के जाना है। तो इसी तरीके से सारे पॉलिनोमियल का एक स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, उन सारे पॉलिनोमियल को उसी फॉर्म में रहना चाहिए। नहीं रहता है वो अलग बात है, लेकिन रहना चाहिए। तुम घर पे तो ड्रेस नहीं पहनते हो ना, तुम घर पे तो कुछ भी पहन लेते हो, लेकिन स्कूल जाते हो तो पहनते हो। तो लीनियर पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म तो ये होता है, मैं समझा रहा हूँ क्या चीज़ है, लेकिन पॉलिनोमियल ऐसे भी हो सकते हैं। अब समझो, लीनियर मतलब डिग्री वन, डिग्री वन मतलब वन डिग्री कहीं कभी लिखा नहीं जाता। जैसे टू है तो टू का डिग्री वन ही होता है, मैं लिखता नहीं हूँ। एक्स है, इसका डिग्री वन ही है, लिखा नहीं जाता है। तो लीनियर पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ए एक्स प्लस बी। अब तुम कहोगे कि सर यहाँ पे ए भी आ गया, बी भी आ गया, आपने कहा था कि पॉलिनोमियल में डिग्री, पॉलिनोमियल में वेरिएबल एक ही होना चाहिए, या तो एक्स हो नहीं तो वाई हो। फिर ये ए और बी, मैंने पहले बता दिया था कि पॉलिनोमियल में ए बी सी डी को हम लोग वेरिएबल नहीं मानते। A is the coefficient of x, A B C कोई नंबर को डिनोट कर रहा है, ए बी सी नंबर्स को डिनोट कर रहा है, तो a is the coefficient of x and b is constant. अब यहाँ पे ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में ए एक्स प्लस बी तो सही है, ये a not equal to zero क्यों कर दिया सर? क्योंकि मेरे भाई ए, मैंने क्या कहा कि ए तो कोई नंबर हो सकता है, अब कौन सा नंबर था मैंने लिखा नहीं, बस कह दिया कि ए कोई नंबर है, तो ए जीरो भी हो सकता है। और अगर ए जीरो हो गया तो जीरो को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पूरा जीरो ही हो जाएगा, फिर क्या बचेगा, बी बचेगा। बी में तो एक्स है नहीं, तो बी में एक्स नहीं है, तो जिसमें एक्स नहीं होता है उसको क्या बोलते हैं, कांस्टेंट बोलते हैं। और तुम क्या पढ़ रहे हो, लीनियर पढ़ रहे हो। तो इस पॉलिनोमियल को लीनियर बनाए रखने के लिए एक्स का जो कॉफिशिएंट है ए, उसको जीरो नहीं होना चाहिए, बी जीरो हो जाए चलेगा, क्योंकि बी के हट जाने से एक्स पे तो फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ए जीरो हो जाएगा तो एक्स पे फर्क पड़ेगा, एक्स भी खत्म हो जाएगा। बात समझ में आई? जैसे टू एक्स, अब जब हम बात करेंगे लीनियर पॉलिनोमियल की तो तुम सिर्फ डिग्री देखना कि डिग्री वन होना चाहिए, ठीक है।
डिग्री वन है लीनियर है, डिग्री वन है लीनियर है, डिग्री वन है लीनियर है, डिग्री वन है लीनियर है। रूट में फाइव है चलेगा, रूट में एक्स नहीं ना है, माइनस में एक्स है चलेगा, माइनस में पावर तो नहीं है ना, चलेगा। क्लियर बात? तो डिग्री वन मिला तो लीनियर है। अब कोई तुमसे कहता है कि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख के दिखाओ, तो लिख देते हैं। जैसे कि ये टू एक्स है तो two x a x plus b, कोई कांस्टेंट बी, बी मतलब कांस्टेंट, कोई कांस्टेंट होना चाहिए लेकिन कांस्टेंट नहीं है तो जीरो लगा देते हैं अपने मन से। लो ए एक्स प्लस बी का फॉर्मेट आ गया, आ गया फॉर्मेट। जैसे यहाँ पे एक्स प्लस थ्री है तो एक्स प्लस थ्री, अब ये ए एक्स था मतलब एक्स के साथ कॉफिशिएंट चाहिए, लेकिन यहाँ पे कॉफिशिएंट नहीं है, कॉफिशिएंट नहीं है तो वन लगा दो ना, वन तो कॉफिशिएंट में होता ही है। ए एक्स प्लस बी आ गया फॉर्मेट। बात समझ में आ रही है? तो जो कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में तुम कर सकते हो। बात clear? Next polynomial quadratic polynomial. Quadratic का मतलब होता है दो डिग्री वाला, डिग्री कितना होना चाहिए टू। बात क्लियर? इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है a x square plus b x plus c, जहां पे a coefficient of x square, b coefficient of x and c is the constant. ठीक, अब फिर यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन है कि ए नॉट इक्वल टू, तुम समझ गए हो कि अच्छा अगर ए जीरो हो गया तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा, और ये पूरा पार्ट जीरो हो गया तो क्या बचेगा, सिर्फ ये बचेगा। इस पे तो डिग्री वन है और वन डिग्री वाले को क्या बोलते हैं, लीनियर बोलते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं क्वाड्रेटिक और ये लीनियर कैसे बन गया, तो हमने रेस्ट्रिक्शन लगा दिया कि भाई ए जो है ना कुछ भी कोई नंबर हो जाए, कोई भी नंबर होगा तो एक्स रहेगा, सॉरी कोई नंबर होगा तो एक्स स्क्वायर तो रह जाएगा, लेकिन अगर ए जीरो हो गया तो एक्स स्क्वायर भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई करने में सब जीरो। इसलिए मैंने कहा कि ए जीरो नहीं हो, बाकी बी सी डी जीरो हो जाए, जाए भाड़ में, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जिसके साथ, जिसके साथ तुम्हारा डिग्री है ना, उस वेरिएबल को सेफ रखना है। तो मेरा डिग्री इसका टू है और वो इसके साथ है, इसके साथ ए है, तो ए को सेफ रखना है। बात क्लियर है? तो देखो ये जो लिखा हुआ है इसका example two x square plus six x plus four बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में है। A x square plus b x plus c एकदम स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ठीक है। ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। तो तुमसे कोई कहता है तो तुम लिख देना, जैसे एक्स स्क्वायर के साथ भाई जहां भी वेरिएबल होगा उसके साथ कॉफिशिएंट चाहिए, ठीक है, बिना कॉफिशिएंट का काम नहीं चलेगा। तो एक्स स्क्वायर के साथ कुछ भी नहीं है, वन लगा देते हैं ना, one x square. X square के बाद एक्स वाला भी चाहिए, लेकिन एक्स वाला तो है ही नहीं, तो कोई नहीं। अब जीरो इंटू एक्स कर दो, क्योंकि एक्स नहीं है। एक्स इसलिए नहीं है क्योंकि एक्स का कॉफिशिएंट जीरो था, जीरो इसको जीरो कर दिया इसलिए ये नहीं है। इसलिए तो मैं कहता हूं कि ए जीरो नहीं करो, क्योंकि अगर ए जीरो हो जाएगा तो ये रहेगा ही नहीं, फिर तो ये बचेगा। कांस्टेंट में थ्री है तुम्हारा, तो थ्री है, जो नहीं है उसको जीरो कर दो। यहाँ पे देखो क्या करेंगे, रूट फाइव एक्स स्क्वायर, चलो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट तो है, अब इसमें एक्स नहीं है तो जीरो इंटू एक्स कर देते हैं, और minus one, no minus one नहीं, देखो सब प्लस में है, प्लस प्लस, ये माइनस कहाँ से आ गया, तो प्लस लिखेंगे और माइनस वन को अंदर कर देंगे। ये तुम्हारा हो गया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म। बात समझ में आ रही है? चलते हैं नेक्स्ट पेज पे।
अब क्वाड्रेटिक के बाद बात आती है cubic polynomial and bi quadratic polynomial, ठीक है। लास्ट का ये दो पॉलिनोमियल, एक्चुअली बाई क्वाड्रेटिक तो पढ़ना है नहीं, बस डिवीजन में पढ़ना है, लेकिन एक्चुअली पढ़ लेते हैं हम लोग, ठीक है। क्लास टेन में भी ये सब पढ़ना है। क्यूबिक मतलब जिसका डिग्री तीन हो, आपने पढ़ा था क्यूब मतलब क्या होता है, पावर थ्री। तो चूंकि जो पॉलिनोमियल जिसका डिग्री हाईएस्ट पावर जो थ्री होता है, जैसे यहाँ पे देखो ये पॉलिनोमियल है x cube plus b x plus c x plus d, यहाँ पे हाईएस्ट पावर कितना है, थ्री है, तो ये इसका डिग्री हुआ थ्री। तो तीन डिग्री वाले पॉलिनोमियल को क्या बोलेंगे, क्यूबिक पॉलिनोमियल बोलेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, a x cube plus b x square plus c x plus d. आपको पता है कि ए को जीरो के बराबर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ए जीरो के बराबर होगा तो ये पूरा टर्म ही खत्म हो जाएगा, फिर बचेगा पावर टू जो होता है क्वाड्रेटिक। और आप क्या पढ़ रहे हो, क्यूबिक पढ़ रहे हो। तो क्यूबिक को बचाने के लिए, क्यूबिक को के सेफ्टी के लिए उसके साथ जो कॉफिशिएंट है उसके लिए मैंने पहले कह दिया कि भाई वो जीरो नहीं होना चाहिए। हाँ वो जीरो नहीं होना चाहिए, बात क्लियर। <clears throat> तो आ, ये उसका स्टैंडर्ड फॉर्म था, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने लिखा है seven x cube plus two x का प्लस एक्स प्लस एट, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में ही है, ठीक है। और अगर कोई आपसे कहता है कि थोड़ा सा इसको बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में, स्टैंडर्ड फॉर्म में थोड़ा सा नहीं है अभी, क्यों नहीं है पता है, क्योंकि मैंने कहा था कि वेरिएबल का कॉफिशिएंट होना चाहिए। यहाँ पे सेवन का कॉफिशिएंट है, टू का कॉफिशिएंट है, एक्स का कॉफिशिएंट नहीं है। तो तुम यहाँ पे अगर स्टैंडर्ड कहता है तो तुम वन से मल्टीप्लाई करके कहते हैं ना कि देखो ये अब आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म में, यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट वन है, यहाँ पे एक्स क्यूब है, बाकी कुछ है ही नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं है। एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट चाहिए तो वन लगा देते हैं। अब एक्स स्क्वायर नहीं है तो जीरो लगा देते हैं, zero into x square. X भी नहीं है तो जीरो इंटू एक्स, और फाइव है तो लास्ट में फाइव। तो बात समझ में आ रही है कि जो चीज़ नहीं है उसमें जीरो लगा दो, और जो चीज़ है लेकिन कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा वहाँ पे वन लगा दो। ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया, ठीक है। छठा टाइप का जो पॉलिनोमियल है वो है बाई क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक मतलब दो, बाई मतलब दुगुना, तो दो का दुगुना चार। तो बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मतलब क्या, डिग्री फोर वाला polynomial, x to the power four plus b x cube plus x square plus d x plus e, जहाँ पे a not equal to zero, ठीक है। ये हो गया आपका bi quadratic polynomial. Standard form x to the power four plus seven x cube plus two x square plus x plus eight, ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है और सही है। यहाँ पे अगर तुमको कोई कहे कि थोड़ा सा और स्टैंडर्ड कर दो तो x का पावर फोर है, यहाँ पे डिग्री नहीं है तो यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको। यहाँ पे x है, इसका कॉफिशिएंट नहीं है तो वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे तो कॉफिशिएंट सबका है, ये हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म में, ठीक है। तो कभी कभी स्टैंडर्ड फॉर्म में ना ऐसा भी दिया रहता है, देखो two x square minus five x minus six ये लिखा हुआ है। अब क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है? बिल्कुल नहीं है स्टैंडर्ड फॉर्म में, क्योंकि तुमने जब भी देखा होगा पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म तो हर जगह प्लस का ही यूज है, कहीं माइनस दिखाई पड़ रहा है क्या? नहीं दिखाई पड़ रहा, लेकिन यहाँ तो माइनस ही माइनस है। तो हम क्या करने वाले हैं, टू एक्स स्क्वायर बहुत सही है, अब प्लस करके ये जो माइनस फाइव है ना इसको अंदर कर देते हैं और यहाँ पे एक्स कर देते हैं। एक्स, एक्स को साथ में अंदर नहीं करना, एक्स का कॉफिशिएंट हो गया माइनस फाइव, ये जो यहाँ माइनस फाइव था, मैंने कहा कि ये एक्स का कॉफिशिएंट है, माइनस सिक्स है, तो प्लस करके और माइनस सिक्स कर देते हैं। अभी देखो बिल्कुल है, देखो a x square plus b x plus c एकदम स्टैंडर्ड फॉर्म है, तो माइनस है उसको अंदर कर दो और पीछे प्लस लगाओ, ये उसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। अभी अब देखते हैं भाई नेक्स्ट पेज पे क्या है। नेक्स्ट पेज पे वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है, एंड डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखो जब हम वैल्यू की बात करते हैं, ठीक है, तो वैल्यू तुमसे अगर कोई ऐसे पूछे कि एक बात बताओ मेरे भाई, टू प्लस थ्री कितना होता है, तो तुम बताओगे टू प्लस थ्री फाइव होता है, अच्छे से बता दिया। किसी ने तुमसे कहा कि फाइव माइनस टू कितना होता है, तुम कहोगे थ्री होता है। मैं कहूँगा कि एक्स प्लस टू कितना होगा, तुम कहोगे पता नहीं। क्यों नहीं पता? क्योंकि एक्चुअली जो मैंने तुमको दे दिया ना, ये एक लीनियर पॉलिनोमियल दे दिया, तो पॉलिनोमियल का वैल्यू तुमको पता ही नहीं चल रहा है। क्यों? क्योंकि पॉलिनोमियल में वेरिएबल होता है। क्या होता है? वेरिएबल। और वेरिएबल का वैल्यू, वैल्यू जो होता है वो मेरे को पता ही नहीं है। तो जब वेरिएबल का वैल्यू पता ही नहीं है तो टू में कितना ऐड करें ये तुमको पता नहीं है, तो कितना आएगा तुमको ये भी पता नहीं है। अगर मैं कह दूं कि टू में, अगर मैं कह दूं कि चलो x वेरिएबल है मतलब इसका वैल्यू कुछ भी हो सकता है, तो तुम कहोगे कि अच्छा ठीक है, तो टू में अगर कुछ भी ऐड करें तो कुछ भी आ सकता है। मतलब पॉलिनोमियल का जब वैल्यू निकालने की बात आएगी तो पॉलिनोमियल का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पॉलिनोमियल में x होता है और जब x होता है तो x का वैल्यू कुछ भी होता है। अब x के साथ आप मल्टीप्लाई करो, मतलब किसी के साथ मल्टीप्लाई करो तो कुछ भी आएगा, कुछ भी जोड़ो तो कुछ भी आएगा, कुछ भी डिवाइड करो कुछ भी आएगा। तो यहाँ पे एक बात क्लियर हो गया कि भाई जिन polynomials में x होता है तो किन में x होता है जिसका डिग्री कम से कम एक हो, क्योंकि जीरो डिग्री वाला तो कांस्टेंट पॉलिनोमियल होता है, उसको उसमें तो x होता ही नहीं है। तो जिसमें x होता है मतलब कम से कम एक डिग्री वाला पॉलिनोमियल या उससे ऊपर वाला पॉलिनोमियल, उसके वैल्यू इनफाइनाइट होंगे, क्योंकि x तुम जितना बार कुछ लोगे उतना बार कुछ नया वैल्यू आएगा। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैंने अभी रखा है, समझा रहा हूँ मैं आपको, देखो बात को समझो, एक सेंटेंस तुम समझ ही लो जो मैंने अभी बता दिया। A polynomial of degree one और मोर, डिग्री वन मतलब एक डिग्री वाला, मतलब जिसमें x हो या उससे ज़्यादा वाला पॉलिनोमियल, ठीक है, का वैल्यू इनफाइनाइट होता है। कैसे? देखो जैसे यहाँ पे ये पी एक्स का मतलब पता है क्या हुआ, पी एक्स मतलब polynomial in x, P x मतलब पॉलिनोमियल इन एक्स। तो ये जो पॉलिनोमियल है ये तो एक्स में ही ना है, तो इसको मैंने क्या लिखा, पी एक्स लिखा। अब तुमसे कोई पूछता है कि इसका वैल्यू मेरे को बताओ भाई, तो मैं कहूँगा कि इसमें एक्स है। अब एक्स क्या सब लिया जाए, तो एक्स भाई वेरिएबल है, कोई भी रियल नंबर वेरिएबल हो सकता है, तो एक्स का तुम वैल्यू इनफाइनाइट ले सकते हो, तो इसके इनफाइनाइट वैल्यू आएंगे। इसलिए मैंने क्या कहा कि इनफाइनाइट वैल्यूज होते हैं। अब मैं कुछ वैल्यू अपने मन से लेकर देख लेता हूँ। तुमसे कोई इसका वैल्यू निकालने के लिए बोलेगा तो तीन चार पाँच बोलेगा, इनफाइनाइट तो निकालने की बात ही नहीं रहेगी। तो अगर तुम सपोज कि अगर तुम x इक्वल टू वन ले लेते हो, टू ले लेते हो, थ्री ले लेते हो, फोर ले लेते हो, फाइव ले लेते हो, ऐसे निगेटिव भी ले सकते हो, ठीक है, डेसिमल भी ले सकते हो, फ्रैक्शन भी ले सकते हो, ऐसे तुम x का वैल्यू इनफाइनाइट ले सकते हो, ठीक है। ये कहाँ तक, इनफाइनाइट तक, तो वैल्यू भी इनफाइनाइट आएगा। मैं कुछ वैल्यू निकाल के दिखाता हूँ आपको, क्योंकि जब वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल पढ़ेंगे तो यहीं से बात आएगी जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल की, तो वैल्यू निकालना जरूरी है। देख लो, इनका क्लास टेन में बहुत यूज है, बहुत यूज है क्लास टेन में, देखना बात को। अभी मैं क्या कहता हूँ कि x इक्वल टू वन ले लेते हैं, x इक्वल टू वन ले लेते हैं। तो अभी जो पी एक्स है ना, अब इसको पी वन लिखता हूँ मैं, क्यों? क्योंकि x इक्वल टू वन ले लिया गया, तो टू और x के बदले one minus six, two one जो two minus six minus four, minus four is the value of polynomial at x equal to one, ऐसे बोला जाएगा। अभी मैंने x इक्वल टू टू ले लिया, तो अभी क्या निकालेंगे, अब निकालेंगे पी एक्स नहीं, अब पी टू निकालेंगे। तो टू और x के बदले फिर से two minus six, two two जा four minus six minus two, x equal to three लिया गया, तो पी थ्री निकालेंगे, टू और x के जगह पे three minus six, three to जा six minus six equal to zero, zero आ गया। x इक्वल टू फोर ले लिया फोर, तो टू और x के बदले four minus six, two four जा एट माइनस सिक्स टू। ऐसे ही तुम निकालोगे वैल्यू ना, ऐसे ही वैल्यू निकालोगे तो ऐसे ही इनफाइनाइट वैल्यू आ जाएंगे। बात क्लियर है, समझ पा रहे हो, कोई डाउट नहीं? ठीक है, इस तरफ चलते हैं, इस तरफ यहाँ पे y में ये पॉलिनोमियल पी वाई मतलब क्या, पॉलिनोमियल इन y, ये पॉलिनोमियल y में है, तो यहाँ पे तुम y इक्वल टू क्या ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो ना y इक्वल टू, तो y इक्वल टू क्या ले लिया जाए, कुछ निगेटिव भी ले लेते हैं, चलो minus one, zero, one, two, three, four E T C. तुम यहाँ भी इनफाइनाइट तक ले सकते हो, मतलब इनफाइनाइट y की वैल्यू होंगे तो इस पॉलिनोमियल का वैल्यू भी इनफाइनाइट ही होगा। कुछ वैल्यू निकाल के देखा जाए, जैसे मैंने कहा कि चलो y इक्वल टू माइनस वन से करते हैं शुरुआत, ठीक है, माइनस वन शुरुआत करते हैं, हम्म टू, माइनस टू, माइनस टू भी ले लेते हैं, चलो एक काम करते हैं माइनस टू भी ले, थोड़ा सा पीछे, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि माइनस टू लेने से कुछ कुछ चीज़ आने वाला है, इसीलिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे y इक्वल टू लेता हूँ माइनस टू, तो अभी क्या निकालेंगे, अभी पी वाई नहीं, अब निकालेंगे p माइनस टू। तो जहाँ पे y है वहाँ पे कर दो माइनस टू, माइनस टू का स्क्वायर प्लस y के जगह पे माइनस टू और फिर यहाँ पे माइनस टू, ठीक। तो माइनस टू का square four, minus two minus two minus four equal to zero. अच्छा जीरो आया है, खुशी की बात है, मुबारक हो, जीरो आया है। y इक्वल टू माइनस वन लिया जाए, ठीक है, तो निकालते हैं p माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन और यहाँ पे माइनस टू। आपका देखो y और y के बदले डाला माइनस वन, ये वाला माइनस टू है, माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन ही होगा, minus one minus two minus three, घटाने पे minus two, y equal to zero. तो अभी क्या निकालेंगे, p zero निकालेंगे। वाई स्क्वायर मतलब जीरो का स्क्वायर, y मतलब जीरो, माइनस टू कितना आ गया, माइनस टू आ गया, ठीक है। अभी y इक्वल टू मैं सीधा लेता हूँ टू, तो क्या निकाला जाए, p to निकाला जाए, ठीक है। वन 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 छूट गया, y इक्वल टू वन। देखना ये मैं फालतू में नहीं निकाला हूँ, इसका काम है, जीरो का पॉलिनोमियल यहीं से आने वाला है। तो वन का square plus one minus two, one plus one तो टू हो जाएगा, minus two equal to zero. Now you have notice something, कुछ चीज़ नोटिस करना है तुमको। तुम क्या देख रहे हो कि सर कुछ खास बातें भी आ रही हैं। जब आप पॉलिनोमियल का वैल्यूज निकाल रहे थे ना, तो एक जगह वैल्यू आया जीरो, एक जगह वैल्यू आया जीरो। कहाँ पे वैल्यू जीरो आया, कहाँ पे वैल्यू जीरो आया? <clears throat> जहाँ पे आपने x इक्वल टू थ्री ले लिया था। जब आपने x इक्वल टू थ्री लिया तो वैल्यू जीरो आया। मैंने कहा ठीक है। इस पॉलिनोमियल में तुम कहोगे कि सर यहाँ भी ना एक बात <clears throat> नोटिस करने की बात है, जब आपने y इक्वल टू माइनस टू लिया था तो वैल्यू जीरो आया था, फिर जब आपने y इक्वल टू वन लिया ना तो भी वैल्यू क्या आया, जीरो आया। मैंने कहा अच्छा ये बात है, तो वो x का वैल्यू, x का वो वैल्यू जहां पे आपका पॉलिनोमियल जीरो आ जाता है उस वैल्यू को कहते हैं जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। जैसे y का वो वैल्यू जहां पे पॉलिनोमियल का वैल्यू जीरो आया, y का वो वैल्यू जहां पे वैल्यू पॉलिनोमियल का जीरो हो जाता है उसको बोलते हैं जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। ठीक, तो जब बात करेंगे जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल की तो ऐसे डिफाइन करेंगे the values of x, x का वो value for which the value of polynomial p x become zero, x का वो वैल्यू जहां पे पी एक्स का वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है, या पी वाई का वैल्यू जीरो हो जाए, अगर y में है तो y का वैल्यू जीरो हो जाए, are called the zeros of polynomial. तो बात समझ में आ गई। अब मैं क्या कह सकता हूं कि अच्छा इसका मतलब ये हुआ कि x इक्वल टू थ्री, ठीक है, is the zero of polynomial क्या है, पी एक्स है, तो उसको पी एक्स का नाम दे देते हैं पी एक्स। यहां पे एक बात नोटिस क्या हमने किया, अच्छा y equal to minus two and y equal to one are the zeros of P Y, P Y.
बात समझ में आ गई ना? बात समझ में आ गई? अच्छी बात थी यहाँ पे। तो जीरो जो polynomial actually value of polynomial से ही आता है, वो वैल्यू जहाँ पे पॉलिनोमियल जीरो हो जाता है वही कहलाता है उसका जीरोज। तो तुमने एक चीज़ और नोटिस करना है, यहाँ पे डिग्री कितना था वन, यहाँ डिग्री कितना था टू। अच्छा, एक डिग्री वाले वाले पॉलिनोमियल का एक ही जीरो होता है। दो डिग्री वाले, यहाँ पे डिग्री कितना है टू है, दो डिग्री वाले पॉलिनोमियल का दो जीरो होता है। इसी तरह से तीन डिग्री वाले पॉलिनोमियल का तीन जीरो, चार डिग्री वाले का चार जीरो। जितना डिग्री होगा उतना ही उसका जीरोज होगा। तुम समझ चुके हो। अच्छा, बात आती है कि सर जीरो निकालने के लिए क्या इतना काम करना पड़ता है? बिल्कुल नहीं, मेरे रहते इतना काम करना पड़ेगा, पॉसिबल है क्या? जैसे मान लो मैंने कहा कि भाई देखो आपका पॉलिनोमियल है टू एक्स माइनस सिक्स, तुम इसका जीरो निकालना चाहते हो, तो ये एक्स का वैल्यू लेके चेक मत करो, तुम एक काम करो ना, इसी को जीरो के बराबर कर दो। तो टू एक्स सिक्स को ले जाते हैं उधर, तो six x equal to six by two equal to three. अच्छा, x इक्वल टू थ्री, हाँ x equal to three is the zero आ तो गया। तो जिस पॉलिनोमियल का जीरो निकालना है उसको जीरो के बराबर कर दो, वहां से एक इक्वेशन बन जाएगा। जैसे यहाँ इक्वेशन बना है, x का वैल्यू जो निकलेगा वही होगा, वही होगा। बात समझ में आ गई? तो जीरो जो पॉलिनोमियल कोई खास बात नहीं थी। अब जो बात करेंगे that is the heart of polynomial, remainder theorem. हाँ, remainder theorem से पहले दो मिनट का ब्रेक। तो remainder theorem क्या कहता है, पहले इसको जो लिखा हुआ है वो पढ़ लो। एक्चुअली जो लिखा हुआ है पढ़ के समझ में तो आएगा नहीं, ठीक है, क्योंकि ये बुक का लैंग्वेज है। फिर इसको हम लोग अपने लैंग्वेज में समझेंगे। अगर तुम बुक का लैंग्वेज समझ जाओ तो बहुत अच्छी बात है। remainder theorem एक्चुअली क्या है कि जब भी हम किसी नंबर्स को डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर आता है, ठीक है, भले ही रिमाइंडर जीरो है लेकिन आता तो है। जैसे मान के चलो एग्जाम्पल के लिए कि अगर तुम फोर से फिफ्टीन को डिवाइड करते हो तो फोर थ्री जा twelve and your remainder is three. Four से अगर तुम सिक्सटीन को डिवाइड करते हो तो फोर फोर जा सिक्सटीन, रिमाइंडर इज जीरो। तो रिमाइंडर तो आता ही है, ठीक है। तो या तो रिमाइंडर जीरो आता है, नहीं तो कोई नंबर आता है स्पेशली, ठीक है। ये बात समझ रहे हो? ये रिमाइंडर कब आता है? जब हम डिवाइड करते हैं। तो ऐसी बातें ही पॉलिनोमियल में भी होती है कि अगर हम किसी दो पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे तो कुछ ना कुछ रिमाइंडर तो आएगा। अब क्या रिमाइंडर आएगा इसके लिए डिवाइड करना पड़ेगा, जरूरी है क्या? नहीं। तो डिवाइड ना करना पड़े इसी के लिए तो हम लोग पढ़ते हैं remainder theorem. बात समझ रहे हो? तो अब क्या है remainder theorem, इस बात को समझते हैं। When a polynomial px, एक कोई पॉलिनोमियल है px, ठीक है, ये px polynomial है ऑफ डिग्री वन और मोर। अच्छा, px का डिग्री कितना होना चाहिए? एक या उससे ज्यादा होना चाहिए। Px का डिग्री क्या होना चाहिए? एक या उससे ज्यादा। एक से कम तो जीरो होता है, और जीरो मतलब कांस्टेंट पॉलिनोमियल, मतलब यही ना, फिर तो नंबर का डिवीजन हो जाएगा वो, अगर एक से कम डिग्री होगा तो होगा कांस्टेंट पॉलिनोमियल, तो नंबर का डिवीजन, तो यही बात हो जाएगी, तो सब जानता है। तो डिग्री एक या उससे अधिक होना चाहिए, ठीक है। Is divided by another polynomial x minus a, अगर इसको कोई दूसरा पॉलिनोमियल x माइनस ए से डिवाइड किया जाए, x माइनस ए का फॉर्मेट होना चाहिए, x माइनस ए ऐसा नहीं कि हर बार x माइनस ए ही हो, ये बस फॉर्मेट है, x माइनस ए से डिवाइड किया जाए तो जो रिमाइंडर आएगा ना, रिमाइंडर वो पी ए आएगा। क्या आएगा? पी ए। अब ये क्या चीज़ लिखा हुआ है समझो, बहुत ही सिंपल सी बात लिखी हुई है यहाँ पे कि ये पी ए डायरेक्टली कैसे आ गया, तो तुम देख रहे हो कुछ ना कुछ कनेक्शन दिखाई पड़ रहा है। अच्छा, यहाँ से यहाँ पे कुछ ना कुछ कनेक्शन है कि जिससे डिवाइड, किससे डिवाइड करना है, x माइनस ए से डिवाइड करना था, तो मैंने क्या किया कि इसको जीरो के बराबर कर दिया, तो यहाँ से x इक्वल टू क्या आ गया, a आ गया। अब जो पी एक्स हमारा पॉलिनोमियल था, अब पी एक्स नहीं लिख के, ठीक है, अब पी एक्स नहीं लिख के इसके बदले में मैं क्या करता हूँ कि x के बदले मैंने a पुट कर दिया, तो ये जो चीज़ आया ना वही चीज़ था रिमाइंडर, ठीक है। जो ये आया पी ए जो आएगा वही आएगा रिमाइंडर, और यही प्रोसेस, ये जो थ्योरम था इसी को बोलते हैं remainder theorem. बात समझ में आई क्या? सिंपल सेंटेंस में हमने बता दिया आपको कि कोई पॉलिनोमियल पी एक्स है, उसको इस जैसा कोई x माइनस ए जैसा कोई पॉलिनोमियल से डिवाइड करना हो, मतलब लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड, जब भी डिवाइड करेंगे तो लीनियर पॉलिनोमियल से। पी एक्स का डिग्री वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी हो सकता है, पी एक्स बाई क्वाड्रेटिक भी हो सकता है, क्यूबिक भी हो सकता है, लेकिन जिसे तुम डिवाइड कर रहे हो वो हमेशा लीनियर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? लीनियर। और ये तो भाई लीनियर भी हो सकता है, क्यूबिक, क्वाड्रेटिक भी, ठीक है, क्यूबिक भी, ये कुछ भी हो सकता है। ये प्रोसेस लगाना है। तो अब इसी प्रोसेस से हम इन दोनों का रिमाइंडर निकाल के देखते हैं क्या ये सही प्रोसेस है या मेरे को किसी ने उल्लू बना दिया, ठीक है। हाँ, जैसे कि आपको भाई किससे डिवाइड करना है, find the remainder when this is divided by this. अच्छा, इसको डिवाइड करना है इससे, ठीक है। तो तुम पहले क्या करो कि जिसमें डिवाइड करना उसको पी एक्स मान लो। When this is divided by, इसमें डिवाइड करना है, let p x equal to two x plus five. आपको डिवाइड कैसे करना है, x माइनस वन से डिवाइड करना है। तो x माइनस वन, देखो जिससे डिवाइड करना होता है नॉर्मली उसको हम जी एक्स कहते हैं, ये जरूरी नहीं है, लेकिन जिससे डिवाइड करना होता है उसको हम लोग जी एक्स कहते हैं। तो इसको हम लोग जी एक्स कह देते हैं, ये हमारा जी एक्स, इससे डिवाइड करना है जी एक्स कह देते हैं, ठीक। अब इसको क्या करना है कि x माइनस वन को जीरो के बराबर कर देना है। तो यहाँ से x कितना आ जाएगा, वन को इधर ले जाएंगे तो x वन आ जाएगा। अच्छा, ये चीज़ ख्याल करना आप। अब तुम कहना कि भाई पी एक्स था इतना, अब x क्या आ गया, वन आ गया। तो जो remainder theorem कहता है कि x का जो वैल्यू आया है ना वो तुम पॉलिनोमियल में पुट कर दो, वही रिमाइंडर होगा। तो अब जो मेरा रिमाइंडर होगा वो कितना होगा, रिमाइंडर हमारा होगा अब पी एक्स नहीं, अब एक्स इक्वल टू वन, मतलब पी वन ही हमारा रिमाइंडर होगा। पी वन का मतलब क्या हुआ कि जहाँ पे एक्स था अब वहाँ पे वन पुट कर दो, तो पी एक्स की जगह पे one plus five, two one जा two plus five, seven is your remainder. आ गया ना, यही remainder theorem था। तुम डिवाइड करके देख लो, तुमको रिमाइंडर यही आएगा, डिवाइड कर लो तुम, तुम्हारी मर्जी, डिवाइड कर लो। फिर यहाँ find the remainder when this is divided by this, इसको डिवाइड करना है तो लेट पी एक्स, मैं इसको मान लेता हूँ p x, x square plus five x plus ten, ये पी एक्स है, और जी एक्स तुम्हारा क्या हो गया एक्स प्लस फोर, चूंकि x plus sorry g x हो गया एक्स प्लस फोर। अब एक्स प्लस फोर से इसमें डिवाइड करना है, तो मैं क्या मैं क्या करने वाला हूँ कि भाई जिससे डिवाइड करना है उसको जीरो के बराबर करो, तो एक्स प्लस फोर को किया जीरो के बराबर, तो एक्स इक्वल टू आ गया माइनस फोर। अच्छा, अब ये एक्स का वैल्यू पुट कर दो polynomial में, रिमाइंडर निकल जाएगा। तो जो तुम्हारा रिमाइंडर होगा वो अब पी एक्स नहीं, अब पी माइनस फोर होगा। तो पी माइनस फोर मतलब जहाँ पे एक्स है वहाँ माइनस फोर पुट करो, माइनस फोर। भाई साउंड जा रहा है तुमको, देख लेता हूँ एक मिनट रुक जाओ भाई, सॉरी जा रहा है, यस, दिस फाइव, यहाँ पे माइनस फोर और प्लस टेन, हमने हर जगह पे x के बदले ये पुट कर दिया। माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव फोर जो ट्वेंटी, माइनस में प्लस टेन, छब्बीस छः, छः तुम्हारा रिमाइंडर बचेगा, ठीक है, एकदम श्योर है कि छः बचेगा रिमाइंडर। तो बिना डिवाइड किए हम रिमाइंडर निकाल पा रहे हैं, दैट इज remainder theorem. यही remainder theorem था, बहुत ही सिंपल चीज़ था, आपने समझ लिया इसको। अगर डिटेल्स में समझना चाहते हो तुम कि भाई इसको जीरो क्यों किया गया, जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उसको जीरो क्यों किया गया, अगर ये जानने की इच्छा है तो तो डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, डिस्क्रिप्शन में तुमको रिमाइंडर, स्पेशली remainder theorem के लिए एक वीडियो बना हुआ है, ठीक है। फिर आगे जो factor theorem है, देखो भी factor theorem के लिए भी एक स्पेशल वीडियो बना हुआ है, तो ये जाके तुम देख सकते हो। इसको मैंने अलग से स्पेसिफाई कर दिया, जो लोग जाना मतलब आ, पूरा जाना चाहते हैं डेप्थ में कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, तो वहां पे देख सकते हो। नहीं तो क्लास नाइन के लिए तो जितना बताया सफिशियंट है, देख लेना, जरूर देख लेना, ठीक है। अगर टीचर बनना है लाइफ में, टीचर बनना है, ठीक है, समझदारी को बढ़ानी है तो देखना है, नहीं सिर्फ मैट्रिक पास करना है तो चलेगा। factor theorem, अब जो remainder theorem था ना, उसी का अपना भाई, ठीक है, जुड़वा भाई है factor theorem. मैंने क्या कहा तुमसे, मैंने क्या कहा, मैंने तुमसे कहा था कि मेरे भाई अगर चार को हम थर्टीन से डिवाइड करें, सॉरी थर्टीन को चार से डिवाइड करें, तो चार गुना तीन बारह, ओहो चार गुना तीन बारह बचा वन। अगर मैं चार से बारह में डिवाइड करूं तो चार गुना तीन बारह बचा जीरो। अब यहाँ पे दो बात तुम कह सकते हो कि सर रिमाइंडर वन बच गया तो चार तेरह का फैक्टर नहीं है, सही बात है, क्योंकि चार के टेबल में थर्टी नहीं आता है। यहाँ पे रिमाइंडर क्या बचा, जीरो। यहाँ पे रिमाइंडर वन बचा तो चार उसका, तो चार इसका फैक्टर नहीं था, रिमाइंडर क्या बचा, जीरो, तो चार बारह का फैक्टर है। अगर मैं पाँच से डिवाइड करता हूँ पच्चीस में तो पाँच पच्चे पच्चीस, रिमाइंडर जीरो, तो रिमाइंडर जीरो है तभी तो पाँच पच्चीस का फैक्टर हुआ। तो बात समझ में आ गया कि अगर रिमाइंडर जीरो हो जाता है पॉलिनोमियल में तो जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं ना वो पी एक्स का फैक्टर होगा। जैसे थोड़ा सा बैकअप लेते हैं, थोड़ा सा बैकअप। जैसे रिमाइंडर कितना बचा, छः बच गया, तो मैं कहूँगा अच्छा इसका मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है, क्यों? क्योंकि रिमाइंडर छः बचा हुआ है। यहाँ रिमाइंडर कितना बच गया, सात बच गया, मैं कहूँगा ओ तो ये इसका फैक्टर नहीं है क्योंकि रिमाइंडर सात बच गया। अगर रिमाइंडर जीरो बचता तो इसका फैक्टर हो जाता, इन द सेम वे। तो सिंपली समझो, बस यही बात थी, फैक्टर remainder theorem ही factor theorem जैसा है। If x minus is a factor of P x, अगर x minus a P x का फैक्टर है तो आपका रिमाइंडर जीरो होना चाहिए, सीधी सीधी बात। तो रिमाइंडर मतलब क्या? रिमाइंडर मतलब पी ए। हमने अभी क्या पढ़ा था remainder theorem के बारे में कि रिमाइंडर क्या होता है, पी ए होता है। तो पी ए कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। यही बात तो लिखा हुआ है कि आप जो रिमाइंडर निकालो, अगर देखो रिमाइंडर जीरो है तो ये इसका फैक्टर है, नहीं है तो फिर नहीं है, सीधी सीधी बात। या अगर पी ए जीरो है, अगर रिमाइंडर जीरो है तो ये इसका फैक्टर होगा, अगर ये इसका फैक्टर है तो ये जीरो होगा, सीधा सीधी बात है, इतनी ही बात है, ठीक है। इसके लिए कोई एडिशनल दिमाग नहीं लगाना है, जो आपने पढ़ा remainder theorem वही चीज़ है, बस रिमाइंडर जीरो आ गया तो बात बदल गया। अब देखो मैं एग्जाम्पल समझाता हूँ, एग्जाम्पल देखो, तुमसे कह रहा है कि सो that दिखाओ कि ये इसका फैक्टर है, आप दिखा के बताओ। तो कैसे दिखाएंगे? मैं कहूँगा कि रिमाइंडर निकाल देते हैं, अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो इसका फैक्टर हो जाएगा। तो तुम कहो कि सर देखिए हमारा जो पी एक्स है वो x square plus seven x plus ten, ये हमारा पॉलिनोमियल है जिसमें डिवाइड करना है, और किससे डिवाइड करना है, वो जी एक्स है, एक्स प्लस टू से। अब ये इसका फैक्टर है कि नहीं ये चेक करने के लिए मेरे को रिमाइंडर निकालना पड़ेगा। किस थ्योरम से? remainder theorem से। तो मेरे को पता है कि रिमाइंडर निकालना है तो एक्स प्लस टू को जीरो के बराबर करो, x equal to minus two आ जाएगा। अब तुम निकालो रिमाइंडर, रिमाइंडर मतलब पी माइनस टू निकालो, यही ना, यही तो पी माइनस टू ही तो रिमाइंडर है। पी माइनस टू क्या है? रिमाइंडर है। तो माइनस टू का square plus seven into minus two plus ten, minus two का स्क्वायर फोर, सात गुना दो चौदह प्लस दस, दस चार चौदह माइनस चौदह जीरो। ओ हो हो, रिमाइंडर जीरो आ गया। तो रिमाइंडर जीरो आ गया सिंस remainder is 0, इसीलिए x plus two is a factor of P x माना, तुम ये लिखो चाहे ये लिखो वही बात है, ऑफ पी एक्स। बात समझ में आ गई? ये छोटा सा दो कंसेप्ट था, इतना छोटा सा कंसेप्ट था, और इन दोनों कंसेप्ट का क्लास टेन में तो यार बहुत धड़ल्ले से यूज होता है। पॉलिनोमियल के लगभग सारे क्वेश्चंस में आपको factor theorem देखने को मिल जाएगा, ठीक है, वहां पे। And the last topic of polynomial in this video is the most important division algorithm, ठीक है। अब देखो डिवीजन एल्गोरिथम जो है ना, जैसे नंबर को डिवाइड किया करते थे, ठीक है, in the same way polynomial को भी डिवाइड करना है। तो नंबर को जैसे तुम डिवाइड करते थे, तो नंबर जैसे मान लो कि 16 को हमने या 14 को हमने 5 से डिवाइड किया, ठीक, तो 5 3 ज़ा ट्वेल्व और रिमाइंडर बचा 2। तो तुमको पता है कि 14 को क्या बोलते हैं, 14 को हम बोलते हैं डिविडेंड, 5 को बोलते हैं डिविजर, 3 को कोसेंट और 2 को रिमाइंडर। ऐसा ही, ऐसा ही जो है ना डिवीजन एल्गोरिथम पॉलिनोमियल में भी होता है, ठीक है। यहाँ भले ही आ, मेरे को नंबर से मतलब नहीं है, मेरे को मतलब है वेरिएबल से, लेकिन प्रोसेस डिवीजन एल्गोरिथम का सेम ही होता है। तो यहाँ पे तुम क्या लिख सकते हो कि 14 इक्वल टू फाइव इंटू थ्री प्लस टू, पाँच, सॉरी क्या है यार, 5 से 2 बार में होता है ना, चलो इसको 4 कर देते हैं, मैं गलती से लिख दिया, यहाँ पे 4 4, ठीक है, चार गुना तीन बारह, दो चौदह आ रहा है। तो ये इसी को बोलते हैं डिवीजन एल्गोरिथम। लेकिन ये प्रोसेस ना पॉलिनोमियल में थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि यहाँ पे डिग्री की बात होती है, यहाँ पे वेरिएबल की बात होती है, तो ये सब कुछ थोड़ा सा अलग हो जाता है। समझो कि डिवीजन एल्गोरिथम पॉलिनोमियल के लिए क्या होता है, कैसे होता है, इस बात को समझो। Two polynomials P x and G x, दो कोई पॉलिनोमियल है पी एक्स और जी एक्स, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ कि ये पॉलिनोमियल है पी एक्स, ठीक है, और ये पॉलिनोमियल है g x. For two polynomials p x and g x where degree of p x greater than degree of g x, p x का डिग्री जी एक्स से बड़ा होना चाहिए। जैसे कि तुम डिवाइड करते हो, डिवाइड करते हुए तुम देखते हो कि चार से बड़े में डिवाइड करें तभी मेरे को इंटीजर मिलेगा। फ्रैक्शन के लिए तो हम चार में दो, दो में चार से भी डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा, लेकिन अगर तुमको इंटीजर चाहिए तो चार से कोई बड़ा नंबर लेना पड़ेगा, जैसे कि पाँच लेना पड़े या छः लेना पड़े, सात लेना पड़े, कुछ भी लेना पड़े, ठीक है। तो जैसे डिग्री ऑफ पी एक्स जो है ये डी एक्स जी एक्स से या तो उसके बराबर हो नहीं तो उससे बड़ा हो, ठीक है, ठीक। We have two polynomials q x and r x. जब पी एक्स और जी एक्स दो पॉलिनोमियल जहाँ पे जी एक्स का डिग्री पी एक्स का डिग्री जी एक्स से बड़ा हो, ऐसे कंडीशन में डिवाइड करने पे मेरे को दो पॉलिनोमियल और भी मिलता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, q x and r x. Q x मतलब कोसेंट और आर एक्स मतलब रिमाइंडर, ऐसे दो पॉलिनोमियल मिलेंगे, ठीक है, सच दैट ताकि p x equal to g x into q x plus r x. ये कोई बड़ा चीज़ नहीं लिखा हुआ, ये चीज़, यही चीज़ लिखा हुआ, देखो divisor equal to dividend, sorry dividend equal to divisor into quotient plus remainder. तो डिविडेंड तुम्हारा ये डिविडेंड है, dividend equal to divisor into quotient plus remainder, यही चीज़ तो लिखा हुआ है, divisor into quotient plus remainder, यही चीज़ लिखा हुआ है, यही डिवीजन एल्गोरिदम है। लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस को समझो, ठीक है, कुछ कंडीशंस को समझो। कौन कौन से कंडीशंस हैं? तो पहला कंडीशन, एक तो पहला कंडीशन यहाँ पे लिखा हुआ है कि degree of p x g x के बराबर भी हो सकता है या जी एक्स से बड़ा होना चाहिए। ये जो इसका जो डिग्री है ये जी एक्स के बराबर भी हो सकता है, अगर ये एक डिग्री का तो ये एक डिग्री का, ठीक है, लेकिन ये एक डिग्री का है तो ये एक डिग्री का, दो डिग्री का, तीन डिग्री का आगे भी हो सकता है। अगर ये दो डिग्री का, अगर जी एक्स दो डिग्री का है, ठीक है, तो पी एक्स दो डिग्री का भी हो सकता है, तीन का भी, चार का भी, लेकिन ये वन डिग्री का नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि कह रहा है कि जो पी एक्स का डिग्री है ये जी एक्स से हमेशा बड़ा या बराबर होना चाहिए, ठीक है, ये बात समझ रहे हो, ठीक। तो ये दूसरा कंडीशन, रिमाइंडर का जो डिग्री होगा, जो रिमाइंडर का डिग्री होगा ये क्या होना चाहिए, या तो जीरो के बराबर, मतलब रिमाइंडर या तो कांस्टेंट आ जाए, या तो रिमाइंडर का डिग्री क्या होना चाहिए, या तो जीरो के बराबर मतलब कांस्टेंट, डिग्री रिमाइंडर जीरो नहीं, उसका डिग्री जीरो मतलब कांस्टेंट, या फिर जीरो से बड़ा मतलब कोई भी, मतलब कोई भी डिग्री। लेकिन एक और रेस्ट्रिक्शन है कि रिमाइंडर का डिग्री ना जी एक्स से छोटा होना चाहिए। तो इसका डिग्री कितना, अगर मान लो कि इसका डिग्री अगर टू है तो इसका डिग्री, इसका डिग्री या तो जीरो होगा, इसका डिग्री या तो जीरो होगा, नहीं तो वन होगा, सिर्फ दो ही डिग्री हो सकता, हो सकता है, ऐसा नहीं है कि होगा। क्या डिपेंड, क्या आएगा ये तो डिपेंड करता है कि तुम पी एक्स और क्यू एक्स क्या लेते हो, ये उस पर डिपेंड करता है। बात समझ में आ रही है? तो पी एक्स और जी एक्स दो पॉलिनोमियल को जब हम डिवाइड करेंगे, जब ये कंडीशन होगा कि पी एक्स का डिग्री जी एक्स के या तो बराबर हो, नहीं तो जी एक्स, नहीं तो जी एक्स से इसका डिग्री बड़ा हो, उस कंडीशन मुझे मिलेगा क्यू एक्स और आर एक्स, ठीक है, जहाँ पे रिमाइंडर का डिग्री जी एक्स से छोटा होगा, तो दो से छोटा मतलब जीरो हो या फिर वन हो, ये दोनों कुछ भी हो सकता है। बात क्लियर है? यही था डिवीजन एल्गोरिथम। यूज कहाँ पे करते हैं इसका, ठीक है, यूज कहाँ पे करते हैं, जैसे मान के चलो यहाँ देखते हैं, ये पॉलिनोमियल पी एक्स, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख के बता रहा हूँ आपको, कोई पॉलिनोमियल पी एक्स है is divided by two x square plus one, इसको two x square plus one से डिवाइड किया गया, quotient is x square minus one, quotient x square minus one आया, and remainder is x plus three, remainder क्या है x plus three. Find the polynomial. तो ये पॉलिनोमियल क्या होगा, तुमसे ये पूछ रही है क्या होगा। तो अभी सीधा सीधा हमने पढ़ा हुआ है कि p x equal to g x into q x plus r x, हम लोग लगा देते हैं, सीधा कहेंगे कि जो पी एक्स है ये क्या होता है, g x into q x, g x मतलब जिससे डिवाइड करना है, तो ये जी एक्स है, G x into Q x, ये कोसेंट है तो क्यू एक्स ये हुआ, plus R x, R x तुम्हारा ये है, ये यही तो डिवीजन एल्गोरिथम है। यहाँ से, यहाँ से हमारा पॉलिनोमियल निकल जाएगा, तो मल्टीप्लाई कर लो इसको, मल्टीप्लाई करो क्या हो जाएगा, x to the power four minus two x square, यहाँ से करोगे x square minus one plus x minus three, ठीक है। टू एक्स तो to the power four, x square minus two x square तो minus x square plus x minus four. देखो ये निकल गया पॉलिनोमियल। तो ये पॉलिनोमियल जो निकाले हम, हमने निकाला है वो किस प्रोसेस से निकाला है, डिवीजन एल्गोरिथम के प्रोसेस से, ठीक है। तुमसे कभी ऐसे भी कह सकता है, जैसे मान लो कि तुमको पॉलिनोमियल के जगह पे अब तुमको ये चीज़ दे दे, अब तुमको पॉलिनोमियल के जगह पे तुमसे ये दे दिया, तो तुमसे कहा कि आप क्या निकालो, आप निकालो कोसेंट, तो बस कोसेंट का काम कर देंगे। कोसेंट के जगह पे एक्स वाई जेड कुछ भी मान लेना, ठीक है, बाकी सबका वैल्यू पुट करोगे सीधा सीधा निकल जाएगा, बस समझ रहे हो। तो डिवीजन एल्गोरिथम में पता चल गया कि पी एक्स चार चीज़ है, P x, G x, Q x, R x, इस चारों में से कोई तीन चीज़ दिया हो तो चौथा हम निकाल सकते हैं। अगर पी एक्स दिया हो, जी एक्स, क्यू एक्स दिया हो तो आर एक्स निकल जाएगा, ठीक है। अगर R x, Q x, G x तो ये निकल जाएगा। कोई भी तीन चीज़ दिया हो चौथा चीज़ निकाल सकते हैं, उसी को बोलते हैं डिवीजन एल्गोरिथम। बाकी ये कंडीशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पे पॉलिनोमियल हमारा पूरा का पूरा खत्म हो गया, ठीक है। लगभग तिरपन मिनट का, 53 मिनट का वीडियो हुआ और लगभग सारे के सारे कंसेप्ट मैंने ऑलरेडी बता दिया है। इन सबको तुम नोटबुक में लिख लेना, ठीक है। और इसके बाद पॉलिनोमियल में, अ, ncert का पूरा सॉल्यूशन दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, तो वो सॉल्यूशन देख लेना तुम उसका, क्योंकि मेरे सॉल्यूशन में जो मैंने पीछे कंसेप्ट बताया वो कंसेप्ट भी मैं साथ में बताता जाता हूँ। एक तो कंसेप्ट का ये वीडियो हो गया, अब जहाँ भी सॉल्यूशन चलेगा तो सॉल्यूशन में कौन सा कंसेप्ट कहाँ पे लगा है, कौन सा कंसेप्ट का यूज नहीं करना है, कौन सा फालतू कंसेप्ट है, वो सब मैंने वहाँ पर बता के रखा हुआ है। तो डिस्क्रिप्शन में ncert का सॉल्यूशन का भी लिंक है, RS AGGARWAL के सॉल्यूशन का भी लिंक है, दोनों देख लेना, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, टेक केयर, जय हिंद।